नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, राजनीति की बातों में आज मैं आपको एक ऐसे शख्सियत से मिलवाऊंगा जिसने रोड बिरादरी में जीटी रोड बेल्ट पे अच्छा नाम कमाया है और जिनके पिता भी राजनीति में रहे हैं और ख़ुद भी वो राजनीति में हैं, लेकिन किस्मत उनकी ऐसी है कि चुनाव दर चुनाव लड़ने के बावजूद अभी तक उनका विधानसभा या लोकसभा पहुंचने का सपना पूरा नहीं हो पाया है। लेकिन चौधरी देवीलाल कहते थे कि राजनीति में नेता वो होता है जो चुनाव लड़ता है, हार जीत मायने नहीं रखती है। इसके अलावा हरियाणा की जो रोड बिरादरी है उसका जो इतिहास है, सांस्कृतिक या जो हरियाणा से बातें होती हैं उस बारे में मेरी उनसे जानने की दिलचस्पी है। तीसरा सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि उनके जो पिताजी हैं वो विधायक भी रहे हैं तीन बार और मंत्री भी रहे हैं। तो मराठा वीरेंद्र जी, आपका हरिभूमि टीवी पे स्वागत है।
धन्यवाद जी आपका।
सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप लोग कहाँ कहाँ हैं हरियाणा में रोड बिरादरी के लोग?
ये पानीपत और कुरुक्षेत्र के बीच में मुख्यतया है।
अच्छा।
और जहाँ तक ज़िले की बात करेंगे हम पानीपत में हो गए, karnal में, कुरुक्षेत्र में, कैथल में, मेनली तो इन्हीं में है।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
चुटपुट गांव जैसे थोड़ा सा जींद में मिल जाएंगे,
हम्म।
और सफ़ीदों है जैसे, या गोहाना है, ज्वारा और ये मोहाना वगैरह गांव हैं एक दो, और सफ़ीदों में कुछ सात आठ गांव हैं।
अच्छा। आबादी की दृष्टि से देखें तो कितने होंगे रोड बिरादरी के लोग हरियाणा में?
लगभग समझिए आठ दस लाख के बीच में।
आठ दस लाख।
हाँ।
अच्छा। और ऐसी कितनी हरियाणा में विधानसभा सीटें हैं जहां पे रोड बिरादरी के एमएलए बन रहे हैं या फिर बन सकते हैं? ऐसी कितनी सीटें आइडेंटिफाई की हैं आप लोगों ने?
देखो, वो तो जो कौम के सदस्य हैं इनके अंदर जज्बा कितना पैदा होता है इस बात पे निर्भर है।
हम्म। उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। अच्छा, अभी तो एक ही है ना अरविंदर?
जहाँ तक जहाँ तक संख्या की बात है, ऐसा तो एक भी कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं है कि बहुमत में ये हूँ।
अच्छा।
जैसे दो से ढाई लाख के बीच में एक हल्का है, तो बहुमत में तो तभी कहेंगे ना एक लाख से तो ऊपर तो हो, या सत्तर अस्सी हज़ार से ऊपर हो तो भी कहेंगे एक सब्सटेंशियल नंबर है।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म।
तो ऐसा तो किसी में नहीं है।
अच्छा।
अदरवाइज सोलह विधानसभा क्षेत्रों में ये कहीं अगर जीटी रोड बेल्ट है, इसमें आपका पेहवा भी आ गया, और इसमें समझिए जैसे सात पाँच सात आठ हज़ार वोट सफ़ीदों हल्के में भी हैं।
जीटी रोड बेल्ट की बात कर रहे हो आप? हम्म। हम्म।
तो ऐसे हल्के मैं बता रहा हूँ आपको, सोलह हल्कों में इस तरह से हैं।
सोलह हलकों में प्रभाव आपका। अच्छा। तो
लेकिन मुख्यतः मूलतः जैसे जो ज़्यादा हैं, नीलोखेड़ी जैसे रिजर्व हो गया, यहाँ साठ हज़ार के करीब रोड वोट है।
हम्म। रोड पे।
दूसरा, घरौंडा में भी पैंतीस चालीस हज़ार के बीच में रोड वोट है।
हम्म।
असंध में भी तीस पैंतीस के बीच में रोड वोट है।
हम्म।
और आपके इंद्री में भी पंद्रह हज़ार प्लस रोड वोट है।
अच्छा।
karnal की जहाँ तक बात कहूँगा मैं, karnal में पच्चीस से तीस हज़ार के बीच में रोड वोट है।
अच्छा।
और इसी तरह से इसराना है, जैसे इसराना में भी ये बीस हज़ार प्लस वोट हैं।
बीस हजार प्लस वोट।
हाँ, ऐसे पानीपत ग्रामीण में भी ऐसे बहुत ऐसे सोलह हल्के हैं जिनमें ये, लेकिन अब इसमें तो नंबर तो मैटर जब करेगा जब एक कम्युनिटी बिल्कुल डेड हो।
आप तो गए होगे हर गांव में लगभग। हम्म।
टोटली डेड है तो कुछ भी नंबर भी मैटर नहीं करता है।
अच्छा।
टोटली डेड है तो नंबर भी मैटर नहीं करता है।
हम्म।
जैसे इधर का चमार थोड़ा जागरूक है,
हम्म।
लेकिन मैं ये कहूँगा कि रादौर का चमार इतना जागरूक नहीं है, जहाँ चमार वोट साठ हज़ार प्लस होने के बावजूद भी वो कोई
अच्छा। नहीं बना पाते। हम्म।
बना बना नहीं पाते। अपनी एक एक प्रेजेंस फील करानी होती है,
हम्म।
एक वजूद अपना फील कराना होता है कि भाई हम हैं यहाँ, वह भी नहीं करा पाए आज तक।
हम्म। तो रोडों का जो जीवन है, रहन सहन है, वो किन से मिलता जुलता है?
देखो एग्जैक्टली एग्जैक्टली मिलने की बात मैं कहूँगा ना तो जाट से एग्जैक्टली मिलेगा, क्योंकि जाट में जितना खुलापन है उतना खुलापन ये इनमें नहीं है, ठीक है ना।
जाटों से? हम्म। नहीं है। हम्म।
और जितना जितना समझो एक पर्दे में रहने वाली औरतों के लिए विशेष तौर पर कहूँगा राजपूतों में है, वैसा भी इनमें नहीं है।
सांस्कृतिक रूप से? अच्छा।
तो है तो ये औरों से अलग है
अलग हैं ना, पूरी तरीके से जाटों से मिलते ना राजपूतों से मिलते।
पूरे तरीके से, हाँ पूरे तरीके से किससे भी नहीं मिल रहा है।
अच्छा। और ये जो थ्योरी है या जो कहा जाता है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई में, ये सच है ये बात?
ये एविडेंस पे बेस्ड है, जो हिस्टोरिकल एविडेंसेस हमें मिले हैं।
तो सारे लोग आप लोग तभी रुके हैं, आपका ये कहना है, जितने मराठे हैं रोड बिरादरी।
हाँ। हाँ, हमारे हमारी कम्युनिटी के ये सत्रह सौ इकसठ के बाद जो पानीपत का युद्ध हुआ था उसके बाद ही एक पहचान को छुपा के रहे है ये, क्योंकि उस समय अहमद शाह अब्दाली कहने को कह देते हैं जैसे जीत हुई, लेकिन जीत ऐसी तो नहीं हुई कि वो दिल्ली पे राज करने आया था, दिल्ली पे बैठ जाता।
अच्छा। हम्म। ना ना, उसको किया भी नहीं उसने।
तो वो मराठों से इतनी घबराहट में आ गया था युद्ध के दौरान कि मराठा बिल्कुल ख़त्म हो जाए तो, तो वो यहाँ स्टेबल स्थायी रूप से रह भी ले।
अच्छा।
तो इसलिए उसने कर दिया कि भाई मराठा मुंडी लाओ और सोने का सिक्का इनाम में पाओ।
हम्म।
तो उसके लिए क्या मराठों की एक तलाश थी समाज में, कहीं मराठा कोई दिखे भाई मेरे को इनाम मिलेगा, तो उसकी वजह से इनको इन्होंने अपना मराठा पहचान ही छुपा ली।
अच्छा। तो यहाँ अगर ये बसे हैं इस पूरी बेल्ट पे, तो यहाँ की जो लोकल कम लोकल कम्युनिटी ने सपोर्ट किया या जंगल में बसे वो लोग?
ये सारा जंगल था, यह था ही नहीं, जंगल था ये। ये सारा का सारा ये सारा जंगल था।
अच्छा, उन्होंने काट वाट के ठीक है।
ये पुस्तक में इम्पीरियल गजेटियर में दर्ज है कि karnal जो ओल्ड karnal डिस्ट्रिक्ट है, जिसमें कैथल भी था, जिसमें कुरुक्षेत्र भी था, जिसमें पानीपत भी था, जिसमें यमुनानगर का भी बहुत बड़ा हिस्सा था, इसमें कुल 221 गांव हैं और इन 221 गांवों में से 178 गांव बेचिराग हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो कुल 43 गांवों में ही बसेरा है।
हम्म।
तो ये तो बिल्कुल जंगल था सारा का सारा। जब हम छोटे थे उस टाइम हमने भी देखा यहाँ जंगल ही जंगल था।
हम्म।
ये तो बहुत देर बाद ये,
तो ये जो आपका जो ओल्ड ग्रैंड ट्रंक रोड है जो,
हाँ, ये सिर्फ ये था, छोटी सी सड़क थी, या ज़्यादा चौड़ी नहीं थी, ये भी सिंगल रोड कह लो इसको।
अच्छा, पतली सी सड़क थी। अच्छा, तो ये कोस मीनारें तो खूब होती होंगी उस समय तो।
कोस मीनारें थी, लेकिन इनके बारे में ज़्यादा किसी को पता भी नहीं था।
हम्म, क्या क्या खड़ा है ये है?
हाँ, अब ये जीटी रोड यहाँ से भी नहीं थी जहाँ से अब जा रही है, karnal से आगे तो है, लेकिन karnal से इधर आओगे तो ये अंदर की तरफ चली गई है काफ़ी, और ये 8-10 किलोमीटर होगी इधर पश्चिम की तरफ।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा सर, ये बताइए कि जैसे आपका टाइटल वर्मा भी है, आप मराठा लिख,
वर्मा मेरे पिताजी ने आर्य समाज के प्रभाव में आने के बाद, आर्य समाज में जो नामकरण विधि पुस्तक है उसमें जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी की लिखी हुई है, जिसमें कि भाई ब्राह्मण अपने नाम के पीछे शर्मा, क्षत्रिय अपने नाम के पीछे वर्मा, और ये वैश्य जो है अपने नाम के पीछे गुप्त, और शूद्र अपने नाम के पीछे दास लिखे।
ये सरनेम है क्या? अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म।
तो उस हिसाब से वर्मा इन्होंने कर लिया था।
अ, अ, उस लिखा था
जो ज़्यादा आर्य समाज के, जो बहुत ज़्यादा आर्य समाज में रम गए थे, उन्होंने लगाना शुरू कर दिया था। जैसे दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब सिंह वर्मा थे, ऐसे ही और जाट समुदाय से एक और बताऊं, एक वीरेंद्र वर्मा भी थे, गवर्नर रहे जो।
साहिब सिंह वर्मा जी। हाँ, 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 हाँ।
तो ऐसे हिमाचल में बहुत लिखते हैं, राजपूत भी लिखते हैं वर्मा।
अच्छा। अच्छा, अब अब अपने पिताजी के बारे में बताइए कि आपका गांव तो झांझड़ी है ना?
जंझाड़ी जी।
झंझाड़ी karnal में। तो आपके पिताजी अ, कितनी बार एमएलए बने, कहाँ से बने और किस तरह के नेता थे वो?
मेरे पिताजी 3 बार एमएलए बने और तीनों बार वो नीलोखेड़ी से ही बने।
अच्छा।
एक तो वो एक बहुत सिद्धांतों में चलने वाले व्यक्ति थे, दूसरा एक ईमानदार बहुत थे।
हम्म। हम्म। पढ़ाई लिखाई कर रखी थी उन्होंने?
पढ़ाई लिखाई वो 10 तक पढ़े हुए थे, मैट्रिक जी।
दस तक पढ़े। उस जमाने में तो बड़ी बात थी वो।
मेरे पिताजी अकेले ही थे और जैसा हम बताते हैं हमें कि वो 5 साल के ही थे जब उन मेरे ग्रैंडफादर की डेथ हो गई थी।
अच्छा। अच्छा।
तो समझो कि फिर अकेला बच्चा है, अब जैसे उसका ब्रॉटअप होता है, ब्रॉटअप होता है, वो अकेले ही थे और इनका भाई भी कोई नहीं था।
हम्म।
फिर भी अपने आप को इन्होंने संभाल के रखा है।
हम्म।
प्रॉपर्टी, पैसा मेरे ग्रैंडफादर बहुत ज़्यादा छोड़ गए थे।
अच्छा, ठीक था मतलब उनके पास।
हम्म। तो वो जो है अब उसके बाद से उन्होंने एक समाज में अपना एक मुकाम बनाया है।
हम्म। काफी मिलनसार आदमी बताते हैं वो।
और हाँ ठीक थे, नॉर्मल जैसा होता है।
हम्म। अच्छा, वो मंत्री कब रहे फिर?
मंत्री ने सेवेंटी नाइन से एटी टू तक।
सेवेंटी नाइन से चौधरी भजन लाल कैबिनेट में।
जी।
अच्छा अच्छा, क्या पोर्टफोलियो थे उनके पास?
उनके पास एक तो पशुपालन थे, एनिमल हस्बेंड्री, उनके पास जेल्स था और डेयरी डेवलपमेंट था।
अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, टोटल तीन बार जीते वो नीलोखेड़ी से।
जी।
चुनाव नीलोखेड़ी शायद पांच लड़े उन्होंने,
जी।
है ना?
हम्म।
हाँ ठीक,
पाँच के पीछे छः लड़ लड़े हूँ। हम्म,
पांच या छह चुनाव लड़े होंगे।
हम्म।
चलिए अब आप पे बात करते हैं। मैं जब से देख रहा हूँ पंद्रह सोलह साल से हरियाणा की politics में, ऐसा कोई चुनाव नहीं है जिसमें मैंने आपको ना देखा हो कि मराठा वीरेंद्र जी लड़ रहे हैं। और आपने मेरे ख्याल से सात या आठ चुनाव लड़ लिए। कितने चुनाव लड़े हैं अभी तक?
मैंने
हाँ,
आ, छः समझिए बाई इलेक्शन तक, बाई इलेक्शन को मिला के।
छह चुनाव। अच्छा,
2005 में मैंने पहले विधानसभा चुनाव लड़ा था, ठीक है ना जी।
सबसे पहला। हम्म हम्म
तो 2000 चुनाव में विधानसभा चुनाव में हम जीत दर्ज नहीं कर पाए।
हम्म
फिर ये किसी भी तरह से मिल मिला के पॉलिटिकल जो आदमी पावर में थे
हम्म
या पहले रह चुके थे, तो नीलोखड़ी को उन्होंने रिजर्व किया,
हम्म। अच्छा।
खींचतान करके बड़ी।
हम्म।
नीलोखड़ी रिजर्व हो गया तो हमने कॉन्स्टिट्यूंसी अपने लिए अगली बार के लिए तैयार कर ली थी।
बदल ली फिर आपने। हम्म।
तो फिर हमने 2009 का लोकसभा चुनाव लड़ा था
karnal का।
जी।
हम्म।
फिर 2009 का विधानसभा चुनाव वसंत से लड़ा था।
अच्छा।
2014 में लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों लड़े।
हम्म।
कितने हो गए? पाँच हो गए ना।
पाँच हो गए जी।
और एक इंद्री में बाई इलेक्शन आया था 2008 में,
हम्म। कंबोज जी जब छोड़ा था उन्होंने,
जब कंबोज ने जब सीट खाली करी थी तब बाई इलेक्शन हमने लड़ा था।
तब भी लड़ा आपने? अच्छा।
उसमें छः हज़ार के लगभग हम वोट ले गए थे।
हम्म। तो सबसे करीबी आपकी कितना पहुंच पाए आप, कितने वोटों से आ रहे हो इन छह चुनाव में सबसे करीबी मुकाबला?
हम जैसे करीबी ये समझिए कि 2009 का लोकसभा चुनाव,
हाँ।
वो हम ये समझ लो कि सैंतीस हज़ार वोट से आ रहे।
अच्छा, निर्दलीय लड़े थे आप वो?
नहीं, हम जो है अपनी मेरी पार्टी, हमारी पार्टी थी एकता शक्ति पार्टी और बहुजन समाज पार्टी, हम मिल के चल रहे थे।
एकता शक्ति पार्टी से लड़ के चलो।
दूसरा, हम 2014 में विधानसभा चुनाव, वो भी हमारा कोई 1600-1700 वोट से रह गया।
हम्म। अच्छा, मतलब नजदीक तो लग ही लिए थे आप।
हाँ हाँ हाँ।
बाकी फोर्सेज होती हैं और राजनीति में ऐसा होता है कि जो आपका विरोधी पक्ष है वो आपको जीतने क्यों देगा आसानी से, वो तो आपके लिए अड़चने पैदा करेगा।
एक नया खिलाड़ी मैदान में आएगा ना तो फिर उसका दिक्कत होती है।
हाँ हाँ, यही दिक्कत हमारे साथ पार्टियों के साथ भी यही हुई है।
अच्छा।
डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे डिफरेंट डिफरेंट पार्टियां जैसे हमें कह के ले गई।
अच्छा, जैसे आप कांग्रेस में गए सब एक बार तो।
हाँ, मैं भारतीय जनता पार्टी में भी गया,
अच्छा, आपके पिताजी तो भारतीय जनसंघ के ही प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, है ना?
जनसंख्या थे प्रदेश अध्यक्ष जी
तो आप भारतीय जनता पार्टी में भी गए और आ,
गए, और उन्होंने भी मुझे मौका नहीं दिया चुनाव के नज़दीक आने पे, चुनाव आने पे, और ऐसे कांग्रेस ने नहीं दिया।
हम्म। अच्छा।
वो सिर्फ इसलिए कि क्योंकि चाहे हमने अपनी ताकत को ठीक से हम अनुमान नहीं लगा पाए हो, हो सकता है ऐसा भी संभव है, हमारे अंदर तो जज्बा है, लेकिन जो हमारे वोटर हैं उनके अंदर वैसा जज्बा हम अभी पैदा नहीं कर पाए कि जो बड़ी फोर्सेस का मुकाबला करने को मैं ताक अपना करने के लिए उन्हें अपनी मैं ताकत इकट्ठी कर लें।
हम्म। अच्छा।
तो इसलिए पार्टी को थोड़ा सा सहारा लेना पड़ता है आदमी को।
हम्म।
तो वो मौका उन्होंने इसलिए नहीं दिया कि कभी ऐसा ना हो कि जीतने के बाद ये फिर हमारे से बंद के पूरा तरह से ना रह पाए, जैसा पार्टियां अपने आप में दो अपने सदस्यों को बांध के रखना क्या आदि हो गई है।
हम्म।
क्योंकि पार्टी में मैं नहीं समझता किसी भी पार्टी में उसके सदस्यों को कोई ऐसी स्वतंत्रता हिंदुस्तान में अभी है कि वह खुल के अपने विचार रख सके। किसी भी अंदर इंटरनल भी इंटरनली भी नहीं रखने देते, जिसमें थोड़ा सा भी कोई विचार करे, जो मैंने देखा अब तक पार्टियों में, तो ऐसा समझते हैं जैसे तो विद्रोही है।
अच्छा। हम्म। अच्छा, आप अपना इंडिविजुअल व्यूज नहीं रख सकते वहाँ पे, उनकी हाँ में हाँ मिला हुआ है।
हाँ, में आम रखनी पड़ेगी।
अच्छा, कांग्रेस में भी ऐसा ही है, बीजेपी में भी ऐसा ही है,
ऐसे कांग्रेस में, बीजेपी में भी ऐसे। तो आज हम अब राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में हैं।
वहाँ भी ऐसा ही है।
नहीं, अब उसमें तो उसमें नहीं है, उसमें हरियाणा में इनका है ही नहीं।
वहाँ तो खैर पार्टी कोई बहुत बड़ा जनाधार नहीं रखती हरियाणा में, है ना?
ठीक है, हमें माननीय sharad pawar जी का संदेश आया, उसके बाद हम उनको मिले, तो हमें तो वो औरों से अलग तरह के व्यक्तित्व लगा। मैं अपना साफ बात बताऊं, जैसे और पॉलिटिशियंस को मैं आज तक देखता आया था, वैसे बात उनमें नहीं है।
हम्म।
वो गंभीर गंभीर व्यक्ति हैं, विचारवान हैं, और एक उनके पास पर्टिकुलर एक विचारधारा है जिसको लेके वो चल रहे हैं।
अच्छा वीरेंद्र जी, आपका सबसे बड़ा मोटिवेशन क्या है? क्योंकि आमतौर पे कोई भी राजनेता है वो एक चुनाव, दो चुनाव, तीन चुनाव लड़ने के बाद थक जाता है।
आप किस मोटिवेशन के साथ, क्योंकि चुनाव है एक तो महंगे बहुत हैं, अब आपने जो पहला चुनाव लड़ा होगा और लास्ट वाला लड़ा होगा तो आपको पता है खर्चे कितने लगते हैं। किस मोटिवेशन के साथ आप ये लड़ाई जारी रखे हुए हो?
सबसे बड़ी मोटिवेशन तो इसमें ये है कि जब मैं सरकारी नौकरी में था तो उस टाइम हम सोचा करते थे, मैंने सरकारी नौकरी में भी ईमानदारी से कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया।
अच्छा, किस नौकरी में थे आप?
मैं पहले एच सी एस में था और फिर हाँ एच सी एस में सेवेंटी फाइव में।
सबसे पहले आप एच सेलेक्ट हुए, कौन से साल में? 75 में। और जब रिटायर हुए आप?
तो रिटायर नहीं मैं हुआ, तो मैं एच सी एस से फिर आई ए एस में आ गया, ठीक है ना जी।
अच्छा, आईएएस बन गए थे आप। अच्छा
तो फिर ओम प्रकाश चौटाला उस समय मुख्यमंत्री थे,
अच्छा, ये 2000 से 2005 के बीच की बात होगी।
हाँ, तो उनसे मेरी खींचतान हो गई, तो उन्होंने मुझे फिर आई ए एस में पोस्टिंग नहीं दी।
अच्छा अच्छा,
तो उसकी वजह से मैंने नौकरी करना ठीक भी नहीं समझा, छोड़ दिया मैंने।
छोड़ दिया आपने वो। तो प्रमोशन तो हो ही गई थी आपकी आईएएस के रूप में, वो चंडीगढ़ रखा है उन्होंने आपको, खुड़े लाइन कहते हैं जिसको।
प्रमोशन तो हो गई थी, हाँ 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 हाँ, नहीं वो दिया ही नहीं, पोस्टिंग ही नहीं दी।
अच्छा
एच सी एस से आई ए एस में आ गया, आई ए एस की पोस्टिंग ही नहीं दी।
अच्छा, कितने समय तक ऐसा आपके साथ रखा उन्होंने,
ऐसा भाई मेरे ख्याल दो, दो साल तक उनका रहा, मैं तो फिर छोड़ गया।
किस वजह से?
बस उनके, उनको मैं पसंद नहीं हूँगा।
नहीं, कोई तो कारण बनते हैं, क्योंकि
कारण क्या, क्या मैं कह सकता हूँ उनके मन में क्या था, मेरी तो ऐसी उनसे कभी आज तक बात नहीं हो पाई है।
तब पॉलिटिकली एक्टिव थे आप?
नहीं, पॉलिटिकली एक्टिव नहीं थे मैं ना, politics में जाने की हमने सोची भी नहीं थी।
कोई मतलब नहीं था आपका इनसे। अच्छा।
उस टाइम विचार विमर्श कर जरूर साथियों के साथ होता था, यार ये सिस्टम तो सारा का सारा गड़बड़ाया हुआ है।
हम्म। हम्म।
अब जो हमारे बच्चे हैं आगे जब ये बड़े होंगे तो ये तो हमें ही दोषी ठहराएंगे इस सिस्टम के लिए, क्योंकि हमने इस सिस्टम के खिलाफ आवाज़ तो किसी ने भी नहीं उठाई।
हम्म। हम्म।
ऐसे ऐसे विचार मन में आते थे कि भाई कभी कुछ ना कुछ हमें करना चाहिए, अपने लिए अपने लिए कर रहे हैं हम, दुनिया करती है अपने लिए, तो, तो कुछ आदमी को निकलना चाहिए जो समाज के लिए करें, संभालें, इस बिगड़ी हुई व्यवस्था को थोड़ा ठीक करें। तो मूलतः तो हम इस विचार के साथ ही चले कि भाई ठीक आदमी राजनीति में आए और जो इस सिस्टम को ठीक करके चले, जिससे कि आम आदमी को कोई परेशानी ना हो।
आपको लग तो आप ये बात लोगों तक डिलीवर कैसे नहीं कर पाए? क्योंकि आप एचसीएस थे, आईएएस बने, आप, आप आपकी बात लोगों तक पहुंची कैसे नहीं?
<laughs>
सोचा कभी इस बारे में?
नहीं, हमने किया भी, लोग न हमारे साथ जुड़े भी, लेकिन जीत नहीं दर्ज हो पाई, इतनी संख्या में नहीं जुड़ पाए।
हम्म। हम्म।
दूसरा फिर जैसा होता है समय गुजरने के साथ साथ दूसरी राजनीतिक पार्टियां भी, कुछ लोगों के सोच भी, जो जैसी राजनीतिक पार्टियां बनाती हैं वैसी सोच बनती चली जाती है समाज की, कि भाई जिस जाति का वह व्यक्ति होता है ना,
हम्म।
उसी जाति तक सीमित करके रख देते हैं उसको।
अच्छा, आपने मराठा रोडों की बात की तो आपको रोड जाति का नेता है।
जैसे आपने भी शुरू में कहा था कि रोडों में एक, ठीक है ना, ऐसे दूसरी जातियों के बहुत हैं हमारे पास, हमारे साथ हैं, लेकिन वह वो सब्सटेंशियल नंबर नहीं है आम आदमी का।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अब आम आदमी किसी भी जाति का हो, उसके लिए हमारे मन में काफ़ी अच्छे सम्मान की जगह है।
उसकी तकलीफें तो वही हैं जो दूसरों की हैं।
हाँ, वो वजन भी देता है हमारी बात को, लेकिन क्योंकि जीत नहीं है और उसने अपने, समझो, हर एक आदमी में स्वार्थ तो होते हैं, स्वाभाविक है।
हम्म। हम्म।
तो अब उसके कहाँ से पूरे होंगे? जो जीतेगा वही पूरे करेगा।
हाँ,
अब हारा हुआ व्यक्ति कैसे पूरे करेगा?
ठीक।
हारने के वाले के साथ तो संघर्ष है, तो संघर्ष करने का तो जिगरा हर एक में नहीं है।
हम्म।
तो इसलिए अब हम तो, हमें जो वो विचार था कि भाई संघर्ष करो, करते रहो, उस विचार को लेके हम कर रहे हैं।
तो, तो आपके पिताजी के साथ आपकी कभी ये डिस्कस हुआ था कि मैं राजनीति में जाऊंगा या?
क्योंकि हम अब नहीं, मेरे पिताजी के साथ नहीं हुआ। तो मेरे पिताजी बहुत बुजुर्ग हो गए थे जब हम राजनीति की तरफ आए।
अच्छा, कौन से, कौन से साल में गए हैं वो?
ये मैं तो मेरे पिताजी की जो एक्सपायर हुए 2005 में हुए।
पाँच में।
पाँच में हमने पहला चुनाव लड़ा, मेरे चुनाव के बाद गुजरे हैं वो।
पहला साल। अच्छा, अच्छा।
लेकिन वो कोई असर तो नहीं डाल सकते थे ना हमारी बात पे।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, बुजुर्ग थे, घर पे ही रहे होंगे वो।
हाँ हाँ हाँ। तो ये बात लेके, इसी बात ने हमें नहीं बैठने दिया और इसी बात को लेके हम सब कुछ दांव पे लगा के आगे बढ़ते जा रहे हैं कि भाई हम अपने लिए नहीं कर रहे।
हम्म।
यदि मैं अपने लिए करता तो एक चुनाव नहीं दो चुनाव तक टूट जाता।
हाँ भाई, पैसे तो लग ही रहे हैं जी। हम्म।
तो हमारा विश्वास ऐसा है कि परमात्मा की व्यवस्था भी है,
हम्म।
वह भी चलाता है व्यक्ति को, तो हम कोई गलत रास्ते पे तो चल नहीं रहे, नियत में हमारी कोई खोट नहीं है
हम्म।
और ठीक विचार को लेके चल रहे हैं। मौका लगेगा तो हम कभी करेंगे भी।
हम्म। अच्छा, सोच रखा है कुछ कि मौक- हम्म।
हाँ, जैसे माननीय sharad pawar जी हैं, अब उनके विचार हमारे विचार से मेल भी खा रहे हैं। मेरे विचार शुरू से ये रहे हैं, भारत जब भी उन्नति करेगा या विश्व की आर्थिक शक्ति बनेगा, वो खेती के दम पे ही बनेगा।
अच्छा।
और खेती ये वाली नहीं जो हम आज कर रहे हैं,
हम्म।
खेती की फसलें भी और इसके तौर तरीके भी हमें ऐसे बनाने पड़ेंगे जिससे कि जो विश्व में जिन चीज़ों की मांग ज़्यादा हो वह हम पैदा करें, उस पर आधारित छोटे छोटे उद्योग लगें, उनमें प्रोसेसिंग हो और वह प्रोसेस्ड मटेरियल बाहर जाए, उससे जो पैसा आएगा उससे ही आर्थिक शक्ति भारत बनेगा। तो मेरे और पवार साहब के मेल यहाँ खाते हैं। हम शुरू में भी जब पवार साहब के साथ नहीं जुड़े थे, ये बातें लेके चल रहे थे हम।
हम्म।
दूसरा, यही चीज़ उन्होंने महाराष्ट्र में की भी है और फिर रोजगार की गारंटी जो उन्होंने दी हुई है, वहाँ कानून बनाया हुआ है जब वो मुख्यमंत्री पहली बार बने।
हम्म।
तो ये रोजगार के अवसर भी बहुत ज़्यादा पैदा करती है। तो वो अब जो है महाराष्ट्र क्या है, औद्योगिक रूप से ही बहुत आगे है और खेती के रूप से भी बहुत आगे है।
हम्म।
महाराष्ट्र जो सूखे से पीड़ित रहता था, आज लगभग जो फलों की दुकान पे फल हम रखे हुए यहाँ देखते हैं तो सेब वगैरह को छोड़ के बाकी सारा फल तो महाराष्ट्र से है।
हम्म।
केला लगाए, अंगूर लगाए, चीकू लगाए, अनार लगाए, मौसमी, संतरा, या सब्जियों में प्याज है, बाकी सब्जियां जो है वहाँ भी बहुत ज़्यादा खपत है और वहाँ से ये फ्रूट वगैरह का एक्सपोर्ट भी बहुत है।
प्याज भी वहीं से आते। हम्म। हम्म। तो उनकी पार्टी का तो वैसे आप ही हो संगठन यहाँ पे, तो और तो कोई बड़ा वजूद नहीं है अभी।
हाँ, मुझे तो उन्होंने अगस्त के में भी बातें हैं ये, अगस्त में मेरी उनसे भेंट हुई थी, तो सितंबर में समझिए उन्होंने मुझे यहाँ हरियाणा की बागडोर दी थी।
हम्म। अच्छा, अभी प्रदेश अध्यक्ष हैं आप?
हाँ, और 22 मार्च को वो karnal की एक जनसभा हुई थी, हमने करी थी, उसमें वो ये घोषणा कर गए थे कि कांग्रेस और ncp जो आज गठबंधन में है उसकी तरफ से इन्होंने जो लोकसभा का चुनाव 2024 में आएगा ये मराठा वीरेंद्र वर्मा ने लड़ना है।
अच्छा। अच्छा।
हालांकि इस बारे में मेरी इनसे आज तक बात नहीं हो पाई है, लेकिन फिर भी आज मैं ये घोषणा कर रहा हूँ, ये यहाँ चुनाव में उम्मीदवार हमारे होंगे, इन्होंने चुनाव लड़ना है और उसकी तैयारी अभी से शुरू करनी है।
हम्म। अच्छा, एक टिकट तो कांग्रेस से ले भी सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है।
नहीं, वो पहले ही बात करके आए थे, जो मुझे ऐसा पता लगा है, वो बात करके आए थे और ये एक सीट उन्होंने लोकसभा की अपने लिए रखी है।
हम्म, हम्म। तो फिर चुनाव लड़ोगे 24 का आपने?
चुनाव हम तैयारी कर रहे हैं, हम लोगों से रिस्पांस भी ठीक आ रहा और हमें उम्मीद है कि इस बार ठीक रहेगा परिणाम भी।
अच्छा। हम्म। ठीक है।
तो अगर आशा आदमी की ख़त्म हो जाए तो थोड़ा आदमी टूट
ये जो आपकी बेल्ट है जीटी रोड बेल्ट, इसको तो बीजेपी कहती है कि मेरे बीजेपी का ज़्यादा प्रभाव है यहाँ पे।
जी। देखो, हमने इस बेल्ट को अपने प्रभाव में हम लेके आए थे।
हम्म।
पहले तो यहाँ बीजेपी का कोई प्रभाव नहीं था
अच्छा, जब आप बीजेपी में गए।
ना, बीजेपी में भी नहीं थे हम, पर हमने एक विचार तो दिया था, उस विचार को तो पकड़ लेती है पार्टी दूसरी।
हाँ। हम्म। अच्छा, क्या विचार दिया अपने की संगठित रहो हैं?
वो भाई जैसे ये एरिया है, ये एरिया सबसे ज़्यादा ताकतवर एरिया है हरियाणा का, सीट्स भी सबसे ज़्यादा यहीं हैं, तो ये अपनी सरकार तुम क्यों नहीं बना रहे हो?
हम्म। हम्म।
तो अपने में ताकत पैदा करो।
हाँ, karnal से तभी तो।
तुम दूसरों की सरकार बनाते हो, अपनी सरकार नहीं बनाते।
हम्म, हम्म।
भारतीय जनता पार्टी ने उसको पकड़ दिया, इन्होंने कंसंट्रेट कर दिया यहीं।
हम्म। हाँ, मुख्यमंत्री भी karnal के दे दिए।
हाँ, चाहे वो यहाँ का नहीं है पर karnal से विधानसभा में चला गया।
हम्म। हम्म। तो अब क्या, अब भी यही बीजेपी के साथ दिखती है आपको इस बेल्ट की सोच, या कुछ चेंज आया है उसमें?
इस बार चेंज आएगा, इस बार इस बार चेंज आएगा।
कारण क्या कारण देखते हैं आप उसके?
कारण एक तो बीजेपी दस वर्ष में कोई विशेष कर नहीं पाई,
हम्म।
दूसरा अब जैसे थोड़ा सा हमें भी एक सहारा मिल गया है।
हम्म।
कुछ समय पहले तक तो राष्ट्रीय पार्टी थी ncp, sharad pawar जी का एक बहुत बड़ा नाम है।
मराठों में उनका वजूद भी है।
नहीं, मराठों में सारों में उनका नाम है, उनका नाम किसानों में सारों में ही है।
हम्म। हम्म।
किसान का नेता तो आज के दिन sharad pawar जी के अलावा और कोई भी नहीं है बड़ा,
हम्म।
राजनीति में तो और कोई नेता नहीं है इनका।
हाँ, प्रकाश सिंह जी चले गए,
प्रकाश सिंह जी चले गए, चौधरी चरण सिंह चले गए, चौधरी देवीलाल चले गए, चार होते थे पहले।
देवीलाल चले गए।
तो दूसरा, इनके काम बहुत अच्छे रहे हैं, लेकिन इनका बेदाग है, जो राजनीतिक जीवन है बेदाग है।
हम्म। हम्म हम्म। लेकिन ये भी भतीजे से परेशान है थोड़े से चल रहे हैं।
इतना तो ऐसा तो हो जाता है।
अच्छा।
वो तो देखो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो भी अपना पावर का एक मिसयूज के दुरुपयोग कह लो या उसको उपयोग कह लो, जय मर्जी कहो, हर एक आदमी अपने अपने नज़रिए से देखता है बात को। जो और एक आदमी दूसरे को कमज़ोर करना चाहता है, उस हिसाब से वो उनको यूज़ कर रहे थे।
अभी रोड बिरादरी के कितने एमएलए हैं?
दो, एक गरोडा से और एक पुंडरी से।
दो, गरौंडा और पुंडरी से।
गरोडे वाला भारतीय जनता पार्टी से है, पुंडरी वाला वो निर्दलीय है।
वो तो निर्दलीय बनते हैं वहाँ पे। वहाँ तो पुंडरी का तो इतिहास ही निर्दलीय बनने का है।
<laughs> कह लो कुछ भी कह लो,
हाँ, तो पार्टियों के लोग जीतते हैं। तो इस इस संख्या को बढ़ाएंगे आप लोग, इस पे फोकस है।
नहीं ऐसा कोई बात नहीं।
अच्छा,
जाति वगैरह के बारे में मेरा इतना सोचना नहीं है कि भाई जाति की राजनीति में लेके चलना।
फिर ये आपकी ऐसे इमेज क्यों बनाई कि आप मराठों के नेता हैं?
वो दूसरी पार्टियां बनाती हैं ना ये, दूसरी पार्टियों के जो कार्यकर्ता हैं वह प्रचार करते हैं ऐसा।
अच्छा अच्छा, मतलब आप अपनी कम्युनिटी से प्यार इज्जत तो करते हैं उसकी, लेकिन राजनीति मकसद।
हाँ वो है, हम साथ हैं। अब जिस कम्युनिटी में मैंने जन्म लिया है, स्वाभाविक है मेरा लगाव तो रहेगा वहाँ।
हम्म
ये भी स्वाभाविक है कि वहाँ से ज़्यादा लोग निकल के आएंगे मेरे लिए काम करने वाले।
हम्म। तो आप लोग जैसे जाटों या राजपूतों की जो व्यवस्था है, जैसे जाटों में तीन गोत्र छोड़ते हैं शादियों में, सेम है आपके यहाँ भी?
हाँ गोत्र तो छोड़ते हैं, दो छोड़ते हैं, माँ का और बाप का।
माँ और बाप का, दादी का और अच्छा अच्छा, माँ, क्योंकि ज़्यादा हो गए रिश्ते नहीं होते होंगे इधर।
पहले छोड़ते थे, अब नहीं। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा अच्छा। तो पानीपत में क्या एक्टिविटी रहती है आपकी, जो पानीपत की लड़ाई को लेकर है पीछे?
उसमें जैसे पानीपत की लड़ाई ये चौदह जनवरी को हुई,
हम्म।
तो चौदह जनवरी को हम शौर्य दिन समारोह के रूप में मनाते हैं।
हम्म। पानीपत में काला हम्म हम्म।
पानीपत में मनाया करते थे पहले, लेकिन हमने देखा काला में वैसे तो सरकार का है वो, सरकारी दखल अंदाजी बहुत रहती है उसमें, और वैसे भी वहाँ से जमुना बहा करती थी उस समय, कोई लड़ाई का केंद्र तो वो था नहीं, वो तीनों ही लड़ाइयों का मेमोरियल वो बना हुआ है, तीनों लड़ाइयों का मेमोरियल है वो।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
क्या वो क्रिकेट का मैदान था भाई, ये ऐसा क्रिकेट का मैच थोड़ी था कि भाई ये लड़ाइयाँ तीनों वहीं फोकस हो रही थी, ठीक है ना।
ना ना वहाँ तो नहीं हुई, अलग अलग जगह पे हुई होंगी।
अब जैसे हमने जो पुस्तक पढ़ी है उसमें हम बस्थाड़ा में मनाना हमने शुरू किया।
हम्म। अच्छा, हाँ बस्ताड़ा में था।
बस्थाड़ा बेस कैंप था मराठा फोर्सेज का, और यहाँ घमासान भी हुआ उस समय।
हम्म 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 हम्म। अच्छा।
तो कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि सदाशिव राव भाऊ जो सेनापति के रूप में थे उस समय, उनकी धड़ जो है यहीं मिली थी
हम्म। अच्छा, बस्ताड़ा पे।
बस्थाड़ा में। तो बस्थाड़ा में हमने तीन साल से मनाना शुरू किया है।
मैंने भी पढ़ी है वो, एक पानीपत नाम की किताब है शिवाजी सावंत की, बहुत अच्छी किताब है पानीपत की तीसरी लड़ाई पे।
अच्छा,
तो काफी लोग जुटते हैं आपके उस पे।
हाँ मनाते हैं सारे आगे, उसमें
अच्छा, जो महाराष्ट्र के लोग हैं
दस बीस हज़ार की गैदरिंग होती है उसमें।
वहाँ महाराष्ट्र से भी आता है कोई वहाँ पे?
महाराष्ट्र से भी आते हैं, मध्य प्रदेश से भी आते हैं।
वो लोग आपको अपना सा मानते हैं?
हाँ क्यों नहीं, हाँ बिल्कुल, वो तो रिश्ते कर, भी कर रहे हैं, शुरू कर दिए उन्होंने, और वो तो ये जो है
हैं? अच्छा। अच्छा, कुछ महाराष्ट्र की बहुएं आई हैं आपके इधर एरिया में?
काफ़ी है।
अच्छा,
हाँ, और लगभग अरेंज मैरिज है,
लड़कियां भी गई है वहां पे?
लड़कियां नहीं अब तक गई हुई, उधर से लड़कियां आई हैं,
बहुएं आ रही हैं उधर से। अच्छा, कितनी संख्या?
क्योंकि लड़कियों का हमारी का एक्सपोजर ज़्यादा नहीं है।
हाँ।
अगर लड़कियां उधर जाएं तो, तो इनकी भी शादियां वहाँ शुरू हो जाएं, क्योंकि ये लड़के जाते हैं घूमने वगैरह से, ठीक है ना जी, तो इनके कोई ना कोई परिवार को किसी को पसंद आ जाते हैं, उनकी शादी के लिए वो अपना।
हाँ। अच्छा, मतलब आप गए हो ऐसी शादियों में जो महाराष्ट्र से यहाँ बहुएं आ रही हैं?
हाँ हाँ, मैं तो नहीं गया, लेकिन हमारे बिरादरी के और बहुत जाते हैं, जाना आना काफ़ी है, अब जाना आना बहुत है, दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है।
अच्छा, होती रहती हैं फ्रीक्वेंटली। अच्छा अच्छा, एक मैंने सुनने में आया था कि रोड बिरादरी के जो यूथ हैं वो बाहर जा रहे हैं बहुत संख्या में, तो यहाँ पे गांव में बुजुर्ग ही बुजुर्ग रह गए हैं।
हाँ बहुत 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 लगने <laughs> ऐसा तो नहीं है, लेकिन एक एक सदस्य तो ऑन एन एवरेज एक एक परिवार से जा ही रहा
हाँ। हम्म। तो फिर ये खेती कौन करेगा, कौन संभालेगा इधर? इतना इतना क्रेज क्यों है रोडों का बाहर जाने में?
है। <laughs> ऐसा है कि यहाँ तो एक तो रोजगार नहीं है, एक तो रोजगार नहीं है,
हम्म। हर घर से तो एक आदमी गया ही होगा यहाँ पे।
तकरीबन चले ही गया, एक तो रोजगार नहीं है यहाँ, दूसरा उनको बाहर जाने का एक ठिकाना मिल गया, हर कंट्री में आदमी है उनका जानने वाला, किसी ना किसी का रिश्तेदारी, कोई रिश्तेदारी में कुछ में, ठीक है ना, तो एक जाने का जगह मिल गई, कोई कनाडा है, कोई अमेरिका है, कोई यहाँ जर्मनी है, या कोई इंग्लैंड में है, या ऑस्ट्रेलिया में है, ऐसा न्यूजी न्यूजीलैंड में बहुत है, तो बहुत से कंट्रीज़ में हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, कोई गांव का, कोई गांव का रिश्तेदार का। हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक तो रोज़गार की कमी और एक वहाँ जाने का एक रास्ता मिल गया, हालांकि हालांकि जोखिम भरा रास्ता है ये, बड़ा हाँ बड़ा जोखिम उठा के जाते हैं अमेरिका, क्योंकि मैक्सिको का जो जंगल वगैरह को पार करना वगैरह कोई आसान काम भी नहीं है।
हम्म। पैसा तो आया इस वजह से वहाँ। हम्म। अमेरिका भी जा रहे हैं लोग डंकी मारने। हम्म। हम्म।
बाकी देशों में पैसा तो आ ही रहा है उसकी वजह से, रोड रीच हो गए हैं अब।
<laughs> पहले पहले भी ठीक थे, अब भी ठीक हैं।
अच्छा, रोड क्यों कहते थे इनको? रोड जैसे रोड पे।
ऐसा है कि रोड एक उपवंश के रूप में मराठों में भी है, अहमदनगर जिले वगैरह में है काफ़ी रोड।
अच्छा। अच्छा, रोड है वहाँ पे। हम्म।
तो यहाँ तो आर ओ आर लिखते हैं, वहाँ आर ओ डी ई लिखते हैं, और हिंदी में जैसे यहाँ लिखते हैं वैसे ही वो लिखते हैं।
हम्म। अच्छा। बस। हम्म।
तो जिस समय ये पहचान छुपा के रहे, अब जाति तो कोई ना कोई बतानी पड़ेगी। अब ये अनुमान यहाँ आता है हमारी सारी बात में कि उस समय हो सकता है कोई रोड जिसके नाम के साथ लगता हो, वो अपनी कोई परिवार का औरत उसके साथ नहीं होगी,
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे कि भैया तो गुजर जाएगा, तो इस वाला रोड लगाना शुरू करो, रोड कहना के टाइम काट लो। हमारी जाति में अब ये बात प्रचलित रही है कि रोड कभी जाति नहीं रही है हमारी, ये व्योंग समझो पड़ गया, लेकिन नाम पड़ गया, नाम कहने के लिए कहेंगे, तो इसको जाति के रूप में कभी अपनाया भी नहीं है रोड को।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो वो जो रोड कोई रहा होगा तो उसके नाम से कहने लगे रोड, रोड कहने के टाइम काट लो यहाँ।
रोड, हम्म।
बाद में कुछ आदमी कहते हैं कि भाई वो तो 1980 के बाद की बात है कि लॉर्ड कनिंघम की कोई एक रिपोर्ट है जिसमें एक दो पेज इस बात पे है कि राजा रोड कोई बावन गड़ियों का राजा रहा है आगरा के आसपास।
हम्म। हम्म।
तो ये सारा का सारा राजपूताना था, ऐसे ऐसे तो राजवंशी परिवार सारे ही थे।
हम्म।
कुतुबुद्दीन ऐबक के समय में जब इनसे लड़कियां मांगी गई जो प्रतिष्ठित परिवार थे,
हाँ।
तो छत्रपति शिवाजी महाराज का भी परिवार उसी समय उठ के गया, एंसेस्टर जो पूर्वज थे, और बहुत से राजवंशी परिवार उठ के पश्चिमी घाटों में जाके बसे हैं।
हम्म।
ये तो इतिहास की पुस्तकें बोल रही हैं।
हम्म।
तो उनमें राजा रोड भी एक रहा होगा।
अच्छा।
तो ये क्योंकि एक रोड लिखा हुआ मिल गया, इनके लिए वो नया शब्द था। उस समय तक इनको ये भी नहीं पता मराठों में भी रोड हैं, ठीक है ना जी।
अच्छा, अच्छा।
तो जैसे होता है ना, किसी को पास कुछ ना हो और उसको कुछ मिल जाए तो एक बड़ा ये चाव में उत्साह में आ जाता आदमी। तो उस उस चाव में उत्साह में राजा रोड मिल गया, राजा रोड मिल गया, तो इसमें थोड़ा सा कहते भाई हमारा तो राजा रोड से हम तो निकले हुए हैं।
हाँ, हाँ। सब रोड। तो अब मराठा लगाने का क्रेज ज़्यादा है या फिर ये रोड में ही संतुष्टि है?
नहीं लिखते तो कुछ रोड भी हैं, कुछ मराठा भी हैं, वो तो कुछ भी होते, इतिहास है, लिखो कुछ भी, वैसे लिखे कुछ भी, ये तो एक इतिहास है।
आपने मराठा तो आपने लोकप्रिय किया वैसे। हम्म। हम्म।
ये तो यहाँ तो हम बता रहे हैं कि आपकी जड़ें हैं यहाँ, आपको जुड़ता है तो जुड़े, नहीं जुड़ता तो ना जुड़े, वो तो अगले की उस पर है।
हम्म। कुछ लोगों का कहना था कि जो रोड बिरादरी है वो तो यहाँ की मूल निवासी है।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा सत्रह सौ इकसठ से पहले इनका इतिहास में कहीं नाम ही नहीं है।
हम्म।
फिर तो सत्रह सौ इकसठ से पहले भी होना चाहिए ना।
हाँ।
अब आईन अकबरी पुस्तक है, वो तो मुगल साम्राज्य का सारा सरकारी रिकॉर्ड है, तो उसमें तो हर एरिया में बसने वाली जाति का नाम है, उनके एम्पायर में तो कहीं रोड जाती नहीं है ना।
हम्म। नहीं है। अच्छा अच्छा,
तो फिर जब उस समय नहीं है तो बाद में कहाँ से आई?
ठीक बात। काफ़ी पढ़ी हैं आपने चीज़ें अपने समाज के।
हाँ, ये तो ये पुस्तकों से निकल के आई हुई बातें हैं, ये कोई मेरी कल्पना में नहीं है कि वे काल्पनिक रूप से लोगों के सामने रख दी गई है।
हाँ।
कल्पना में तो आता ही नहीं मराठों वाली बात।
तो अभी आपकी क्या मूवमेंट रहती हैं? आप जाते हैं पब्लिक में? जाते रहते हैं?
हाँ, अभी हम ncp के लिए जा रहे हैं ना,
अच्छा।
अब राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के लिए जा रहे हैं।
हम्म।
अब जैसे पवार साहब ने हमें एक समझो आदेश दे दिया है कि भाई चुनाव लोकसभा का लड़ना है, अब उसकी तैयारी कर रहे हैं हम सारे, लोगों को जा रहे हैं, लोगों में
हम्म। लड़ते रहेंगे मतलब ठान रखा है आपने, लड़ते हैं।
<laughs> जब तक जब तक भाई शरीर में जान है तो जिस काम पे आप निकले हो उस काम को तो पूरा करने की कोशिश करोगे आप।
कितने साल के हो गए आप? कितने साल के हो गए?
सेवेंटी टू के
सेवेंटी टू। अच्छा अच्छा, ठीक है, लड़ना लड़ना चाहिए। क्या
नहीं नहीं कुछ करोगे तो फिर क्या करोगे? और खाली बैठोगे क्या? या फिर आप पुस्तकें लिखो,
अच्छा, ये काम भी कर रहे हो आप?
या पुस्तकें लिखोगे और क्या करोगे? नहीं, आप खाली अगर कुछ, अब तो समय ही नहीं मिलता है।
आ, हाँ।
ये तो क्योंकि अब हमारे प्रोग्राम कई हो चुके, इंद्री हमने किया हल्के में, समालखा किया हमने, नीलोखेड़ी किया, अब हम असंध कर रहे हैं, हमने सत्रह तारीख रख दिया असंध के लिए।
हम्म।
तो अब हमारे पास थोड़ा सा गैप था कि भाई कैसे कैसे लोगों में जाना है वहाँ के लिए, तो कल का दिन हमने इसके लिए रखा, फिर आपका मैं संदेश आया, हमने आज का दिन भी स्पेयर कर लिया।
हम्म। अच्छा,
ठीक है ना, अब कल से हम लग जाएंगे उस काम में,
चलिए, बहुत शुभकामनाएं आपको।
ठीक है ना। हाँ, धन्यवाद धन्यवाद।
पॉजिटिव आदमी तो हो आप, मैंने ये तो महसूस किया है कि नेगेटिविटी नहीं है आपके दिमाग में किसी प्रकार की।
पॉजिटिव तो होना चाहिए, होना चाहिए, होना जब नकारात्मक हो जाएगा आदमी ख़त्म ही है समझो।
बच्चे क्या करते हैं आपके?
एक तो मेरा बेटा अभी आया था, इसने एनआईटी से इंजीनियरिंग करके, हाँ, आईएमआई दिल्ली से इसने एमबीए किया।
अच्छा, कुरुक्षेत्र से। हम्म।
फिर ये एज रीजनल मैनेजर सीएट में इसकी प्लेसमेंट हो गई वहीं से कैंपस से ही।
अच्छा।
और उसके बाद फिर ये मार्स कंपनी है एक, चॉकलेट की, चिंगम वगैरह की, अमेरिकन कंपनी है, तो उसमें इसको लेके थे मार्केटिंग डेवलपमेंट मैनेजर, ये शॉपिंग मॉल्स को सारे को देखता था।
हम्म। अच्छा। हम्म।
वहाँ से फिर मैंने इसको नौकरी छोड़ने के लिए कहा, अपना काम संभालिए आप।
अच्छा, क्या काम है आपकी?
काम तो हमारा एक पेट्रोल पंप है, एक हमने वहाँ मधुबन है, ठीक है ना जी, और हाँ, और एक और लाइन में है, और एक मैं हमने यहाँ होटल का वो लिया है, सी एल यू होटल में लगाना, डेवलप करना है।
अच्छा, पेट्रोल पंप। अच्छा। हम्म। यहीं लगाएंगे?
हाँ,
अच्छा, तो ये आपकी पैतृक ज़मीन है?
ठीक है ना? ये मेरा पैतृक ज़मीन है, पच्चीस एकड़ है
कितनी है आपके पास पैतृक? पच्चीस एकड़, यही एक साथ है।
जी।
अच्छा अच्छा। होटल लग करेंगे जैसे नीलकंठ है इधर आसपास कहीं।
हाँ, होटल का हो गया, इसमें बैंकेट भी हो जाएगा, इसमें रेस्टोरेंट वगैरह सारा हो गया, और शॉपिंग मॉल भी हो जाएगा, शॉपिंग मॉल का भी इसमें करा हुआ हो गया।
तो आपका ये गांव तो पूरा शहर में ही मिला हुआ है।
ये नगर निगम का एरिया में आप बैठे हैं,
बहुत महंगी होंगी इधर तो ज़मीनें काफ़ी।
ये हमारे से है समझिए कि लगभग एक किलोमीटर आगे तक karnal ही है,
अच्छा,
सात सौ आठ सौ मीटर तक karnal है।
तो karnal की खट्टर साहब की सीट तो सेफ होगी ना अभी, कोई दिक्कत नहीं होगी उनको
<laughs> जी, ऐसा तो क्यों होगा, दिक्कत तो क्यों नहीं, चुनाव तो चुनाव है,
चौबीस में? अच्छा, कोई आ सकता है उनके मुकाबले में स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट कोई?
बहुत क्यों नहीं आ सकता है,
अच्छा
मुश्किल ही होगा इस बार, इतना आसान नहीं होगा।
अच्छा, ये मतलब मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ आपसे बात की, क्योंकि आप चूंकि karnal में रहते हैं, पॉलिटिकली बात नहीं है।
हाँ, नहीं नहीं, अगली बार भारतीय जनता पार्टी इस बेल्ट से एक तरफ ही कर दिया जाएगी,
ये बहुत बड़ी बात है, अगर ऐसा होता है तो फिर तो बीजेपी चली जाएगी यहाँ से।
बीजेपी जाएगी जाएगी।
जाएगी।
कोई बड़ा इशू आ जाए तो बात दूसरी है, जैसे 2019 में भी ऐसे ही लग रहा था, लेकिन वो इशू आ गया ना बड़े,
हाँ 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 हाँ।
और कोई मुकाबले में सामने निकल के नहीं आया।
हम्म। फिलहाल मतलब ऐसा माहौल है यहाँ बीजेपी मतलब अपना जो
हाँ, प्रो-, प्रोवाइडेड कोई बड़ा इशू ना आए, नंबर एक। नंबर दो कि लोगों को ठीक आदमी आगे निकलते हुए दिख जाएं, जिन पे लोगों की नज़रें टिक जाएं,
हम्म
साथ में ये भी है।
अच्छा, तो जैसे अब वो एक बात रह गई थी, जैसे हुड्डा साहब के साथ आप गए तो क्यों नहीं कर पाए आपका कमिटमेंट पूरा? आपने कभी जवाब मांगा उनसे?
अब ये तो हुड्डा साहब ही बताएंगे, हुड्डा साहब की मेरे उससे उसका उससे के बाद कोई बात नहीं हुई। लोकसभा में उन्होंने मेरे को कह दिया विधानसभा आपकी पक्की है पसंद, विधानसभा में आखिर दिन मुझे फिर मना कर दिया उन्होंने।
अच्छा, हाँ, अच्छा, किसी और को दे दो।
मैं तो मैं चुनाव भी नहीं लड़ पाया।
और बीजेपी ने?
बीजेपी ने भी जब चुनाव शुरू हुआ उसी टाइम मेरे को किनारे कर दिया, उसको हरियाणा जनहित कांग्रेस को ये सीट दे दी karnal की, जबकि देने का कोई तुक बनता नहीं था।
हम्म हाँ हाँ
मेरे को किनारे करने के लिए मेरे को लग रहा था साहब मेरे को किनारे करने के लिए ये सीट दी है, और मेरा एक भारतीय जनता पार्टी से निकलते ही वो सीट अजका से वापस ले ली भारतीय जनता पार्टी ने।
हाँ
मैं रहता तो इसका मतलब ये है कि वो अजका के पास ही रहती।
हाँ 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 हाँ। पॉलिटिकली मतलब सेटबैक बहुत लगे आपको, नहीं तो ये इतने चुनाव में एक मौका।
होते हैं, मैं इतना तो मैं समझता हूँ, देखो आप भी समझेंगे, जब कोई आदमी एक बड़ी आवाज़ उठा देता है जिससे कि दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज के जो लीडर्स हैं उनको ऐसा लगने लग जाए कि ये तो आगे छलांग मारने की कोशिश कर रहा,
हम्म
वो बात दूसरी है, आप में उतना सामर्थ्य अभी पैदा हुआ कि नहीं हुआ वो अलग बात है, लेकिन उनको ये रहता है अगर इसको मौका मिल गया
हम्म
थोड़ा सा अपने आप को ठोस रूप से आगे निकलने का, तो फिर इसके ये रुकेगा नहीं आगे।
हम्म। तो वो आपको
पार्टियां अपने से, पार्टियां चाहती हैं कि हमारे बंधन में बंध के रहे, उससे एक लाइन खींच दी जाती है, उससे आगे निकलने की जो प्रयास करेगा उसको वहीं ख़त्म कर दिया जाएगा।
अच्छा।
ऐसा हर पार्टी में होता है।
खींच लेते हैं पीछे हैं।
हाँ, ऐसा हर पार्टी में होता है। लेकिन माननीय sharad pawar जी के पास मुझे ऐसी बात नहीं लगी। वो ऐसे व्यक्ति हैं, हर व्यक्ति को आगे निकलने का मौका देते हैं।
नहीं, आमतौर पे क्या होता है सर कि नेताओं के जो बच्चे होते हैं उनको मौके मिल जाते हैं, आपको तो ये बेनिफिट भी नहीं मिल पाया कि आपके पिताजी मंत्री थे, तीन बार के मिले थे।
मेरे पिताजी का जो एक क्या कहते हैं ना कि लीगेसी,
अगर नीलोखेड़ी हल्का रहता तो शायद फायदा मिल जाता।
नीलोखड़ी हल्का रहता तो हम कोई हमें हरा ही नहीं सकता था, इसलिए रिजर्व कर दिया।
हाँ। अच्छा।
तो देखिए होती है ना कि भाई लीगेसी होती है, पॉलिटिकल लीगेसी होती है, जो मेरे पिताजी की थी, क्योंकि मेरा भाई भी एक, उनका मेरे भाई की तरफ रुझान ज़्यादा था।
हम्म। अच्छा। अच्छा, आपसे छोटे बड़े?
बड़े हैं,
वो क्या करते हैं?
गांव में रहते हैं अब तो कुछ भी नहीं करते
अच्छा, पहले मतलब पॉलिटिकली एक्टिव थे।
थे, थोड़े से थे, लेकिन अब वो ख़त्म, पॉलिटिकली भी ख़त्म हो गए हैं।
अच्छा।
तो उसकी वजह से भी तो मुझे काफ़ी एक संघर्ष करना पड़ा ना।
अच्छा, क्योंकि पिताजी का काम वो देखते थे।
वो मुझे, हाँ, पॉलिटिकल लीगेसी तो मुझे मिल नहीं पाई उनकी।
आप अब तो अपने अफसरी कर रहे थे, नौकरी कर रहे थे।
हाँ, मैंने सोचा भी नहीं था राजनीति में आने का, सोचा भी नहीं था।
अच्छा,
ये तो डेवलपमेंट्स कुछ ऐसी होगी।
ये तो पांच में सोचा आपने।
हाँ, पाँच में नहीं, 2003 में हमने सोचना शुरू कर दिया था।
हैं? हाँ, थोड़ा लेट सोचा ना, उनके रहते सोचते तो शायद फायदा मिलता। भाई ने भी चुनाव लड़ा आपके ने?
हाँ हाँ, चुनाव लड़े उन्होंने, वो उन्होंने लड़े उन्नीस सौ इक्यानवे में लड़ा और उन्नीस सौ छियानवे में भी शायद लड़ा उन्होंने।
कब, कहाँ से? क्या नाम है आपके भाई का?
राजेंद्र, राजेंद्र वर्मा
राजेंद्र। वो भी मराठा राजेंद्र लिखते हैं।
ना, वो राजेंद्र ही लिखते हैं।
अच्छा।
ऐसा कोई बात नहीं है, हमने तो मराठा है, मेरे साथियों ने लगा दिया साथ, साथियों ने लगा दिया तो, तो ठीक है, उससे आगे थोड़ा सा बूस्टिंग मिलती है इनको एक बात को।
अच्छा, आपने नहीं लगा। हाँ। तो मैं क्या आपके बारे में पूछा था एक दो दोस्तों से, तो उन्होंने कहा बहुत गंभीर आदमी है, कि सीरियस पॉलिटिशियन है, भले ही वो।
नहीं सीरियस क्या, ठीक है, जिस गंभीर, जिस मुझे नहीं पता आप गंभीर किस उस तरह से कह रहे हो, गंभीर स्वभाव से या गंभीर बातों से या गंभीर कामों से,
हाँ। स्वभाव से, स्वभाव से, स्वभाव ओवरऑल मतलब एक आपका जो नेचर है वो लाइक सीरियस नेचर के आदमी है।
ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है।
अच्छा।
<laughs> सीरियस, सीरियस रहेगा तो आदमी ज़्यादा अच्छी तरह से फिर जीवन काट भी नहीं सकता।
<laughs>
जीवन में गंभीरता होनी चाहिए, गंभीरता होनी चाहिए, लेकिन हास्य विनोद का भी अपना एक महत्व है।
जी। हम्म। तो पढ़ते लिखते हैं आप, किताबें किताबें पढ़ते रहते हैं?
पहले बहुत पढ़ा हुआ है, बहुत पढ़ा हुआ है।
अब नहीं मन करता है।
अभी हम जहाँ चल रहे हैं हम, अब इसमें कोई थोड़ा सा हम आदमी को कुछ एक आ, सुकून मिले, थोड़ा सा कुछ समय मिले तभी तो पढ़ेगा ना आदमी।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
थोड़ा बहुत तो पढ़ते ही हैं, थोड़ा बहुत तो पढ़ते हैं।
तो आपकी पोस्टिंग कहाँ कहाँ रही?
मेरी तो ज़्यादा इधर उत्तर ही रहने की तरफ ही रही है।
उत्तर में घर के नज़दीक रहे।
हाँ, जैसे यहाँ अम्बाला, यमुनानगर, आगे चंडीगढ़, फिर चंडीगढ़ एक स्टेशन ऐसा मिल गया, ये ठीक है यार, यहाँ से आप आप हाँ नहीं बच्चे तो मैंने खैर नहीं चंडीगढ़ रखे, वो बच्चे तो यहीं रहे, लेकिन यहाँ से आने जाने में ठीक है, एक आदत पड़ जाती है आदमी को कि भाई ये सवा सौ, हाँ सवा सौ किलोमीटर है, सड़क अच्छी है, सीधा आने जाने में कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, बच्चे बच्चे पढ़ लेते हैं वहाँ पे, ठीक ढंग से। हम्म। हम्म। सहूलियत है। हाँ, नज़दीक भी तो पड़ता है।
सैटरडे संडे ऑफ होता है चंडीगढ़ में।
तो आपके जो बच्चे हैं वो पॉलिटिकली अभी फ़िलहाल एक्टिव हैं?
फिलहाल नहीं है,
आपका काम देख लेते होंगे चुनाव में थोड़ा बहुत।
ज़्यादा भी नहीं, ज़्यादा भी नहीं, हाँ अपनी टीम हमारी है।
अच्छा, आपकी अपनी टीम है? हाँ।
जिस दिन वो देखने लग जाएंगे तो मुझे कुछ शायद रास्ता भी ठीक पकड़ा जाए आगे।
<laughs>
ऐसा राजनीति में आप किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, राजनीति में तो अपने आप अपनी रुचि से आदमी आता है।
हाँ हाँ। ये संघर्ष का भी तो फील्ड है ना बहुत।
हाँ संघर्ष का, इससे ज़्यादा मेहनत किसी काम में नहीं है, इससे ज़्यादा इससे ज़्यादा मेहनत भी नहीं, जोखिम भी नहीं है।
हाँ, ये लगता है दूर से, और सबसे ज्यादा असफलताएं इसमें हैं। अब एक हल्के से एक पार्टी से दस लोग तो टिकट की सोचते ही हैं, उनमें से एक को टिकट मिलनी होती है, और क्या पता जीवन में एक ही बार मिले टिकट और उसमें भी हार जाए बंदा। तो फेल्योर का रेशियो बहुत ज्यादा है जी यहाँ पे।
हम्म, हम्म, हम्म। जैसे sharad pawar जी हैं, अब वो छप्पन साल उनका पॉलिटिकल कैरियर हो गया, उन्होंने एक भी चुनाव में वो हारे नहीं है, ठीक है ना जी।
क्या है? अरे नहीं।
फतेहाबाद में एक देवीलाल की जयंती मनाई गई थी पिछले वर्ष, तो हम भी गए उनके साथ। <clears throat> तो वहाँ रेस्ट हाउस में सीताराम येचुरी जी थे, अब वो परिचय दे रहे थे ना जब, तो मैंने कहा जी देखो पवार साहब मैं तो चुनाव कभी हारे नहीं,
हम्म। हम्म।
और हम चुनाव लड़े बहुत हारे, हम भी कभी जीते नहीं।
कभी जीते नहीं।
<laughs> तो वो हंस रहे थे सारे, तो वो कहते नहीं इस बार ठीक रहेगा।
<laughs> देखो जज्बा है अब मैं। दोस्तों ये थे मराठा वीरेंद्र जी। मुझे मतलब अधिकारी रहे हैं, रोडों में इनकी छवि है, और फिर भी ये कहते हैं कि मैं कम्युनिटी का लीडर नहीं हूँ। तो इनसे भी मुलाकात अच्छी रही। और छह चुनाव लड़ना बहुत हिम्मत का काम है सर, बहुत हिम्मत का काम है। छह चुनाव हारने के बावजूद राजनीति में बने रहना।
और लड़ना भी गंभीरता से, कोई हल्के फुल्के ढंग से नहीं।
हाँ, हाँ, हर चुनाव, और कई चुनाव तो ऐसे होंगे जिसमें आपको पता था कि हारोगे।
हाँ अभी तक तो हाँ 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 हाँ
एक दो चुनाव तो ऐसा रहा ही होगा जिसमें लगा होगा कि हारूंगा, फिर भी लड़े आप। दोस्तों इनके बारे में कुछ कहना, सुनना, पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं। मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि ये उन सवालों के जवाब कभी ना कभी फिर निकलूंगा सर यहाँ पे तो।
जी, आपका आपका हमेशा स्वागत है। और जो आप आए हो, जो बातें हमारी आज हुई है ना, मैं एक उम्मीद करूंगा ऐसी कि जो भी इसको सुनेंगे तो वो आगे अपने जीवन के लिए भी कुछ ना कुछ सबक लेंगे और इस समाज के लिए कुछ ना कुछ करने का जज्बा अपने अंदर पैदा करेंगे।
जी। जी। हम्म। ओके। जी जी।
ये नहीं होता कि भी कुछ मिले ज़रूर, नहीं मिलता कोई ना मिले, ये जो है हमारा क्या जीवन, ये ये जीवन नहीं है हमारा।
हम्म। हम्म।
जन्म तो हमारे पहले भी होते हैं, जो हिंदू मैथोलॉजी बोल रही है, आगे भी होंगे।
जी।
तो इसी जन्म में सारी बातों के लिए आपाधापी में मारा मारी में क्यों पड़े आदमी?
हाँ।
ठीक है, आदमी को अपना करना, करते रहना चाहिए, बाकी परमात्मा के हाथ है बात। हम कर रहे हैं, साफ नीयत से कर रहे हैं, हमारी करनी हमें मिलेगी, इस जन्म में नहीं मिलेगी तो अगले में मिलेगी, कभी ना कभी तो मिलेगी, ठीक है ना।
हम्म हम्म।
और जो दूसरों की करनी है उनको मिलेगी। हमारे में कोई खोट नहीं है, ये तो हम बता सकते हैं, इतना मैं कह सकता हूँ।
मतलब आप ईमानदारी से कह सकते हो, बेईमाना बेईमाना क्या?
हाँ, क्योंकि मेरे अंदर जो विचार हैं, मेरे अंदर जो बातें हैं, मेरे को तो पता है ना, मैं अपने आप को तो धोखा नहीं दे सकता।
हम्म। हम्म।
दूसरों को तो मैं दूसरे के तो नहीं पता अंदर मेरे क्या चल रहा, वो दूसरे को तो नहीं पता, ठीक है ना।
सही बात है।
उस पर उसके दम पे मैं कह सकता हूँ कि मैं तो साफ नीयत से काम कर रहा हूँ, लोगों के फायदे के लिए कर रहा हूँ। अब लोग
मौका दो तो ठीक है, नहीं तो तुम्हारी मर्जी है।
देंगे, मुझे उम्मीद है देंगे।
अच्छा, विश्वास है आपको। चलो दोस्तों, उम्मीदों पे दुनिया कायम है। आपसे बात करी सर, बहुत अच्छा लगा, शुक्रिया, नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।